हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 22 October 2021 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप कंप्लीट वीडियो ध्यान से देखिए क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। ये वो आर्टिकल्स हैं जिनको हमने ऑलरेडी पीआईबी में डिस्कस किया है, इसलिए यहाँ पे कवर नहीं करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे, विश्व सांख्यिकी दिवस। वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो ये ऑब्जर्व किया जाता है 20 अक्टूबर को। कब? 20 अक्टूबर को। ये देख लीजिए, वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे ये हर वर्ष 20 अक्टूबर को ऑब्जर्व किया जाता है, मनाया जाता है। जो स्टैटिस्टिक्स है उसके फंडामेंटल प्रिंसिपल्स, उनको अचीव करना और उनके विषय में लोगों को अवेयर करना, इसके लिए आपका वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे हर वर्ष 20 अक्टूबर को मनाया जाता है। हालांकि 2010 से इसकी शुरुआत हुई है। इस बार थीम क्या है? बेटर डाटा बेटर लाइफ्स। अब देखिए डाटा कितना इंपॉर्टेंट है किसी भी काम के लिए। कोविड रिलेटेड जितना भी इंसिडेंट हुआ, अगर डाटा ही इनएक्यूरेट होता तो काम कैसे होता है? इंडिया में जो डेथ हुई क्या वो एक्यूरेट थी? नहीं। तो प्लानिंग भी उसके हिसाब से नहीं हो पाई कभी भी। तो इसीलिए better data better life better lives, ये है आपका वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे का थीम। कौन आता है? यूएन स्टैटिस्टिकल कमीशन। इसकी स्थापना हुई थी 1947 को। चेयरपर्सन है शिगेरू कावासाकी, जो कि जापान से हैं। अगला क्वेश्चन है नाबार्ड। नाबार्ड की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो नाबार्ड आपको पता ही है, एग्जिम बैंक स्थापित हुआ जनवरी 1982 को और नाबार्ड जुलाई 1982 को। तो एक ही साल में दो संस्थाएं स्थापित हुई थी। नाबार्ड चर्चा में इसलिए हो क्योंकि नाबार्ड द्वारा एफपीओ के लिए, फार्मर्स प्रोड्यूसर्स ऑर्गेनाइजेशन, एफपीओस के लिए क्रेडिट गारंटी फंड ट्रस्ट बनाया गया दस एक हजार करोड़ का, एक हजार करोड़ का सीजीटी एफपीओ बनाया गया है नाबार्ड के द्वारा। इसमें क्या होगा, एफपीओ जो भी लोन देते हैं उनकी क्रेडिट गारंटी प्रोवाइड करेगा। और ये जो फंड है ये नव संरक्षण ट्रस्टी प्राइवेट लिमिटेड के तहत बनाया गया है, जो कि नाबार्ड की सब्सिडरी है। और ये नव संरक्षण ministry of agriculture and farmer welfare के साथ मिलकर काम करेगा। हेडक्वार्टर मुंबई में होगा और 1000 करोड़ का क्रेडिट गारंटी प्रोवाइड करेगा एफपीओ को। बस इतना याद रखिए। नाबार्ड की बात करें, national bank for agriculture and rural development, 1982 में बी शिवरामन कमेटी की सिफारिश पर नाबार्ड की स्थापना की गई थी। यहाँ आप देख सकते हैं मुंबई में हेडक्वार्टर है, गोविंदा राजलू चिंतला इसके चेयरपर्सन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यूनेस्को। यूनेस्को की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो 1945, 1945 में यूनेस्को की स्थापना हुई। आज़ादी जब हमारे यहाँ मिली थी तो उसके दो वर्ष पहले ही। यूनेस्को ने क्या किया है? देखिए, बुद्धिज्म, बुद्धिज्म से रिलेटेड बुद्धिज्म का एक द्रुक्पा ऑर्डर है, उसकी कुंफू आर्ट है, उसको 2021 में UNESCO martial art education prize मिला है, इसलिए यूनेस्को चर्चा में है। तो हिमालयन रीजन में जेंडर इक्वलिटी से रिलेटेड है कुंफू नन्स, इसके लिए 2021 का प्राइज मिला है किसको? कुंफू नन्स को, UNESCO martial art education prize. तो ये कौन देता है? UNESCO international centre of martial arts, इसके द्वारा दिया जाता है। तो कुंफू नन को मिला है। यूनेस्को देख लीजिए, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. 16 नवंबर 1945 को यूनेस्को की स्थापना हुई, पेरिस फ्रांस में हेडक्वार्टर है। डीजी हैं ऑड्रे अजोले। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। 2021 में प्रोडक्शन गैप रिपोर्ट किसने रिलीज की है? प्रोडक्शन गैप रिपोर्ट ये रिलीज की गई है यूनेप द्वारा, United Nation Environment Programme. United Nation Environment Programme UNEP ने 2021 के लिए प्रोडक्शन गैप रिपोर्ट रिलीज की है। इसमें ये बताया जाता है बेसिकली कि जो गवर्नमेंट का प्लान है एमिशन से रिलेटेड उसमें और जो रियल में एमिशन का प्रोडक्शन हुआ है उसमें अंतर कितना है। यानी पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट के हिसाब से लिमिट क्या होनी चाहिए और जो गवर्नमेंट का प्लान है उसके हिसाब से एमिशन हो कितना रहा है, तो वो बताती है आपकी प्रोडक्शन गैप रिपोर्ट। तो ये 2019 में पहली बार प्रिपेयर की गई, मतलब उसका 2019 का ही डाटा जो है प्रिपेयर किया गया है। तो production gap report UNEP release करता है। यूएनईपी के विषय में जान लीजिए। 5 जून वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे, 5 जून इसीलिए मनाया जाता है क्योंकि यूएनईपी की स्थापना हुई थी। 1972 में यूएनईपी की स्थापना हुई। नैरोबी केन्या में हेडक्वार्टर है। इंजर एंडरसन इसके हेड है। अगला क्वेश्चन है, एक बुक है जिसका नाम है the stars in my sky, बस इतना ही याद रखिए, the stars in my sky. ये बुक किसने लिखी है? तो ये बुक लिखी है दिव्या दत्ता ने। दिव्या दत्ता ने, ये देख लीजिए, इनको आप पहचानते होंगे, दिव्या दत्ता, ये हैं दिव्या दत्ता। इनकी बुक का नाम है स्टार्स इन माई स्काई, बस इतना ही याद रखिएगा। बाकी पब्लिश कौन करेगा? Penguin random house. अगला क्वेश्चन है, आपको पता है ये इफ्को, इफ्को ने क्या किया है? नैनो लिक्विड फर्टिलाइजर बनाई है, नैनो यूरिया लिक्विड फर्टिलाइजर बनाई है। उसका पहला कंसाइनमेंट किस कंट्री को भेजा गया है इंडिया द्वारा? तो नैनो लिक्विड यूरिया पहली बार श्रीलंका को भेजी गई है। मैंने आपको बताया था 80% एफिशिएंसी इंक्रीज हो जाती है अगर नैनो लिक्विड यूरिया का यूज़ किया जाता है ट्रेडिशनल यूरिया की जगह पे। तो श्रीलंका को पहला कंसाइनमेंट गया है इंडिया से, किसका? नैनो लिक्विड यूरिया का, लगभग 3.1 मिलियन लीटर्स। तो ये आप देख लीजिएगा कितना होता है, 10 लाख से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, मिल जाएगा आपको। तो नैनो यूरिया फर्टिलाइजर कहाँ गया है? श्रीलंका। श्रीलंका में मेज और पैडी कल्टीवेशन में यूज़ किया जाएगा। नैनो लिक्विड फर्टिलाइजर ये इफ्को ने डेवलप किया है। वर्ल्ड में पहली बार यूरिया का नैनो फॉर्म लिक्विड फॉर्मेट में आया है। इफ्को ने डेवलप किया है। इफ्को देख लीजिए, Indian Farmers Fertilizers Cooperative Limited. 1967 में इफ्को की स्थापना हुई, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर। एमडी एंड सीईओ कौन है? यूएस अवस्थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
रशियन फिल्म फेस्टिवल हो रहा है इंडिया में, उस दौरान एम्बेसडर किसको बनाया गया है? तो इंडिया में जो रशियन फिल्म फेस्टिवल हो रहा है उसके एम्बेसडर बने हैं इम्तियाज अली। कौन बने हैं? इम्तियाज अली। तो रशियन फिल्म फेस्टिवल हो रहा है तो एग्जाम में ये भी हो सकते हैं कहाँ हुआ है, तो इंडिया में हुआ है। उसके एम्बेसडर बने हैं इम्तियाज अली। बस इतना ही याद रखिएगा। 14 कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। ये जो है डिज्नी हॉटस्टार की मदद से जो है मनाया जा रहा है, ऑनलाइन तरीके से भी ऑफलाइन तरीके से, तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा डिज्नी हॉटस्टार पे। जियो का अगर आपके पास सिम है और आप ठीक ठाक रिचार्ज करते हैं तो डिज्नी हॉटस्टार आपको फ्री में मिलता है। तो इम्तियाज़ अली हैं, ये तो आप जानते ही हैं। रशिया की बात करते हैं, कैपिटल है मास्को, करेंसी क्या है रूबल, प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन जो कि 2036 तक रशिया के प्रेसिडेंट रहेंगे। वर्ल्ड की डीपेस्ट लेक जिसका नाम है बैकॉल लेक, वो कहाँ है? रशिया में है। तो Victoria lake largest fresh water lake है और डीपेस्ट लेक कौन सी है? बैकॉल लेक। अगला क्वेश्चन है international conference and exhibition on digital technologies. International conference and exhibition on digital technologies किसने ऑर्गेनाइज किया है? सीआईआई ने। कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री ने हाल ही में future tech 2021 conference and exhibition organise की है। फ्यूचर टेक 2021 है क्या? इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस एंड एग्जीबिशन है डिजिटल टेक्नोलॉजीज पर। तो फ्यूचर टेक 2021 सीआईआई ने ऑर्गेनाइज किया है। फ्यूचर से रिलेटेड टेक्नोलॉजीज क्या होंगी उसके विषय में फोकस किया जाएगा और जो फोकस थीम होगा देख लीजिए आप, driving technologies for building the future we all can trust. सबसे बड़ा इस समय आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जितनी भी चीज़ें हैं उनमें सबसे बड़ा ट्रस्ट की ही बात आती है। ट्रस्ट में वो सारी फेल हो रही हैं, इवन आधार भी। तो फ्यूचर टेक 2021 सीआईआई ने ऑर्गेनाइज किया है। थीम क्या है? ये 5 पिलर्स पे थीम है, बहुत डीप तो नहीं है, 5 पिलर्स, बस इतना शब्द याद रखिए, 5। सीआईआई की बात करें, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री 1895 में स्थापना हुई, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है। प्रेसिडेंट कुछ दिन पहले ही टीवी नरेंद्रन अपॉइंट हुए हैं इसके। अगला क्वेश्चन है UN global sustainable transport conference, इसका कौन सा एडिशन हुआ है? UN global sustainable transport conference, इसका मेरे ख्याल से सेकंड एडिशन हुआ है, देख लेते हैं। हाँ, सेकंड एडिशन हुआ है UN global sustainable transport conference. हाल ही में ये जो हुआ है उसमें इंडिया ने कहा है कि भैया चाइना की जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, साथ ही साथ सीपेक प्रोजेक्ट है, वो ठीक नहीं है। वैसे भी चाइना और इंडिया एक दूसरे को अपोज ही करते हैं, लेकिन क्या बोला जाए, पीओके से निकला है, इंडिया कहता है इलीगल है, लेकिन अगर आपका एडमिनिस्ट्रेशन ही वहाँ पर नहीं है तो कोई कुछ भी करेगा। और ये हमारी जो पॉलिटिक्स रही उसके चक्कर में ऐसा रहा कि आज भी पीओके पाकिस्तान के पास है।
अगर ये मुद्दे सुलझ जाते तो शायद आज हिंदू मुस्लिमों में इतना जो ये दंगे वंगे भड़का लेते हैं आसानी से लोग, वो नहीं कर पाते। और मेरे ख्याल से जो ये राम मंदिर वाला मुद्दा सुप्रीम कोर्ट से सुलझ गया या फिर 370 चला गया है, इससे आने वाले जनरेशन में नहीं, 25 से 30 साल बाद जो बच्चे जन्म लेंगे उनके अंदर इतनी नफरत नहीं होगी जो आज सारे लोगों के अंदर नहीं, कुछ लोगों के अंदर है। चलिए सीपेक देख लीजिए आप, मतलब ये second edition UN global sustainable transport conference का हुआ है। ये इंडिया ने सीपेक का अपोज किया है, सेकेंड एडिशन है। और बाकी आप देख लीजिए, क्योंकि पीओके से गया है इसलिए इंडिया ने अपोज किया है। इसमें थोड़ा सा और पढ़ लेंगे, मेरे ख्याल से पीआईबी में पढ़ेंगे या फिर जो भी मिलता है उसमें पढ़ लेंगे। माउंट एसो वॉल्केनो हाल ही में इरप्ट हुआ है, कहाँ पर स्थित है? माउंट एसो वॉल्केनो ये जापान में है। जापान का सबसे बड़ा वॉल्केनो है जो एक्टिव है। हालांकि फ्यूजियामा सबसे बड़ा है ना, लेकिन एक्टिव की बात की जाए तो माउंट एसो वॉल्केनो जापान का, वो जापान का सबसे बड़ा एक्टिव वॉल्केनो है। तो हाल ही में फिर से इरप्शन हुआ इसमें, ठीक है, 2016 से लगातार हो रहा है और फिर से हुआ। तो लार्जेस्ट एक्टिव वॉल्केनो है जापान का और वर्ल्ड में वन एमंग द लार्जेस्ट है, बस इतना रखिए। क्यूशू आइसलैंड पे, जापान आपको पता है जापान में कई सारे आइसलैंड हैं बड़े बड़े, ऐसे करके जापान है ना, ऐसे करके है। तो होन्शू है, फिर क्यूशू है, तो क्यूशू पे है ये जो आपका वॉल्केनो है। तो ये भी याद रखिएगा कि सबसे बड़ा जापान जो कंट्री है उसमें सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, तो क्यूशू ही है मेरे ख्याल से। जापान रिंग ऑफ फायर में आता है, तो इसलिए यहाँ पर वॉल्केनो कई सारे हैं। अगला क्वेश्चन है पराम्बिकुलम टाइगर कंजर्वेशन फाउंडेशन, इन्होंने अर्थ गार्जियन अवार्ड जीता है। पराम्बिकुलम टाइगर कंजर्वेशन कहाँ है? तो पराम्बिकुलम टाइगर रिजर्व केरल में है, तो ये भी केरल में ही होगा। हाल ही में पराम्बिकुलम टाइगर कंजर्वेशन फाउंडेशन इन्होंने अर्थ गार्जियन अवार्ड जीता है, जो कि नेटवेस्ट ग्रुप ऑफ इंडिया इसके द्वारा दिया जाता है। Earth guardian award Parambikulam tiger reserve को मिला है, बस याद रखिएगा। और ये जो Parambikulam tiger conservation foundation non profit संस्था है, टाइगर के कंजर्वेशन के लिए बढ़ावा देती है। आठ विनर चुने गए हैं UN convention on international trade in the endangered species of wild fauna and flora के तहत, जिसमें पराम्बिकुलम टाइगर कंजर्वेशन फाउंडेशन को भी चुना गया है। तो पराम्बिकुलम टाइगर रिजर्व केरला में है, पलक्कड़ डिस्ट्रिक्ट के पास से, और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आती है। 1973 में जब प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च हुआ था तब इसको टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था पराम्बिकुलम को। एक मथिकेतन सोला नेशनल पार्क भी है, वो न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी की वजह से चर्चा में है। देखो न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी तमिलनाडु में बन रही है, लेकिन वो मथिकेतन सोला नेशनल पार्क केरल में है, ठीक है, बॉर्डर थोड़ा पास में पड़ता है इसलिए। ट्रुथ, ट्रुथ एक सोशल मीडिया नेटवर्क है, किसने लॉन्च किया है? तो अमेरिका के फोर्टी फिफ्थ प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रुथ को लॉन्च कर दिया है। ट्विटर ने उनको ब्लॉक कर दिया था कई बार, तो उन्होंने ट्रुथ सोशल इसके नाम से लॉन्च कर दिया है सोशल मीडिया नेटवर्क। तो ट्विटर को मेरे ख्याल से छोड़ दिया था इन्होंने पहले ही। ट्रुथ जो सोशल ऐप है ये एप्पल ऐप स्टोर पर आसानी से अवेलेबल होगा। नवंबर 2021 तक बीटा वर्जन अवेलेबल होगा और 2022 तक पूरे देश में मतलब अमेरिका में ये अवेलेबल होगा। बीटा के बाद जो वर्जन आता है उसकी बात करें तो ट्रुथ किसने लॉन्च किया है? डोनाल्ड ट्रंप ने, बराक ओबामा ने नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। जेम्स पैटिंसन हाल ही में रिटायरमेंट हो गया इंटरनेशनल क्रिकेट से, ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? तो जेम्स पैटिंसन आपको पता ही होगा ऑस्ट्रेलिया से मेरे ख्याल से बिलोंग करते हैं ना। देखिए ऑस्ट्रेलिया के फास्ट बॉलर हैं जेम्स पैटिंसन, हाल ही में रिटायरमेंट ले लिया इन्होंने। तो बस इतना याद रखिए। ये देख लीजिए, ये हैं जेम्स पैटिंसन, ऑस्ट्रेलियन बॉलर हैं। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया को वर्ल्ड कैपिटल ऑफ गेम कहते हैं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा। करेंसी क्या है? Australian dollar dollar. Prime minister है स्कॉट। कॉइन डीसीएक्स, इसकी स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो कॉइन डीसीएक्स इंडिया का largest crypto currency trading platform है। इसकी स्थापना हुई थी 2018 में। तो जायज़ है, क्रिप्टो करेंसी अभी छः सात साल ही जो है हाईलाइट हुए हुआ है, तो इतना पुराना तो ये होगा नहीं। चर्चा में इसलिए है क्योंकि कॉइन डीसीएक्स इसका एक कैंपेन है, फ्यूचर यही है, फ्यूचर यही है कैंपेन किसका है? कॉइन डीसीएक्स का, जिसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं आयुष्मान खुराना। तो कॉइन डीसीएक्स के फ्यूचर यही है कैंपेन के ब्रांड एम्बेसडर आयुष्मान खुराना बने हैं, इसीलिए ये चर्चा में है। कॉइन डीसीएक्स इंडिया का लार्जेस्ट क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज है। इसकी स्थापना 2018 में दो लोगों के द्वारा की गई थी, सुमित गुप्ता, नीरज खंडेलवाल। तो याद रखिएगा क्रिप्टो करेंसी फ्यूचर तो यही है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। अगला क्वेश्चन है association of mutual funds in India, यानी इंडिया में जो म्यूचुअल फंड्स का एसोसिएशन है उसके चेयरमैन कौन बने हैं? तो association of mutual funds in India chairman बने हैं ए बाला सुब्रमण्यम। ये देख लीजिए, ये हैं ए बाला सुब्रमण्यम जी, ये association of mutual funds in India इसके चेयरमैन बने हैं। इन्होंने रिप्लेस किया है नीलेश शाह को। किसको? नीलेश शाह को। नीलेश शाह कोटक म्यूचुअल फंड के हेड थे, एमडी थे। अब association of mutual fund in India इसके ए बाला सुब्रमण्यम चेयरमैन बन गए हैं। बाकी यहाँ सीईओ वगैरह आप देख सकते हैं, राधिका गुप्ता वाइस चेयरपर्सन बनी है जो कि ईडलवीज की एमडी एंड सीईओ हैं। यहाँ देख लीजिए association of mutual funds in India 1995 में स्थापना हुई, मुंबई में हेडक्वार्टर है। चेयरमैन कौन बन गए हैं? ए बाला सुब्रमण्यम। अगला क्वेश्चन है कोंकण शक्ति, ये पहली बार ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइज की जा रही है इंडिया और किस कंट्री के बाद। जब भी कोंकण का नाम है ना, कोंकण, अभी तक ये नेवल एक्सरसाइज थी सिर्फ, लेकिन पहली बार ट्राई सर्विस यानी तीनों सेनाएं भाग ले रही हैं इसमें। कोंकण जो है यूके से रिलेटेड एक्सरसाइज है, बस इतना याद रखिएगा। तो पहली बार इंडिया और यूके के बीच में ट्राई सर्विस एक्सरसाइज हो रही है जिसका नाम है कोंकण शक्ति, ठीक है। तो ये बाकी यूके के कैरियर और इंडिया के कैरियर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। साथ ही साथ ये जो यूके की मिलिट्री है सिंगापुर और बांग्लादेश के साथ पार्टिसिपेट कर रही थी, तो उस दौरान कोंकण शक्ति एक्सरसाइज भी हो गई, क्योंकि बे ऑफ बंगाल से ये दोनों ही टच करते हैं, तो यूके ने सोचा क्यों ना इस समय ये भी कर लिया जाए। तो पहली बार ट्राई सर्विस एक्सरसाइज हो रही है, इससे पहले ये कोंकण जो है सिर्फ नेवल एक्सरसाइज ही थी। तो अजय वारियर, इसके अलावा दूसरी एक्सरसाइज है जो कि आर्मी एक्सरसाइज है दोनों कंट्रीज के बीच में। कोंकण ये एक नेवल एक्सरसाइज है इंडिया और दोनों कंट्रीज के बीच में। अच्छा, ये जो इसमें ट्राई सर्विस एक्सरसाइज हो रही है इसमें उत्तराखंड में भी काफ़ी सारे जो नेवल एक्सरसाइज का पार्ट नहीं होगा वो उत्तराखंड में होगा, ये मान लीजिए आप। लास्ट क्वेश्चन है, बंदुला वर्णापुरा हाल ही में निधन हो गया, कहाँ से बिलोंग करते थे? तो बंदुला वर्णापुरा जो क्रिकेट देखते हैं उनको पता होगा, ये श्रीलंकन क्रिकेट टीम के कैप्टन रह चुके हैं। ये देख लीजिए, ये हैं बंदुला, ये थे बंदुला वर्णापुरा श्रीलंकन क्रिकेट टीम के कैप्टन, बस इतना ही याद रखिएगा। अभी फर्स्ट टाइम जो है हमारा नैनो लिक्विफाइड यूरिया, इसका फर्स्ट कंसाइनमेंट गया है श्रीलंका के लिए, और उसके अगले दिन श्रीलंका के टेस्ट कैप्टन फॉर मतलब former test captain first ever भी लिखा है, देखिए आप पढ़िए, first ever test captain Bandula Warnapura का निधन हो गया। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है, आई होप कि इनका जवाब दे पाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो टेक केयर, गुड बाय एंड जय हिंद।